तो फ्रेंड्स मैं हून लेश और आज हम create करने वाले हैं एक complete website वो भी 10 minutes से भी कम time के अंदर तो ये रहेगा हमारी website का first look और करते हैं इसको scroll तो नीचे हमारा our work section, pricing section, our team, contact और ये नीचे हमारा footer section अब इसको हम small devices में open करते हैं तो आपको कुछ ये ऐसा दिखने वाला है fully responsive य design होने वाली है और इस website को हम बहुत ही कम time के अंदर यानि 10 minutes से भी कम time के अंदर इसको create करने वाले हैं without writing a single line of css code तो चलिए start करते हैं सो यहां पर हमने simple सा HTML का format create किया हुआ है इसको करते हैं copy file path और browser पर देखते हैं इसका output तो next tab में कर लेते हैं इसको paste तो अभी देखें इसके अंदर हमने कुछ भी create नहीं किया है तो चलिए आते हम Google में और search करते हैं सबसे पहले tellwind css के बारे में search करते हैं तो first link आपको मिलेगी tellwindcss.com यह इसके official website है तो अब करते हम इसमें get started पे click यहां इसका documentation दिया हुए कि tellwind css को हम दो तरीके से यूज़ कर सकते हैं फर्च वाया npm और second इसका CDN link यूज़ करके तो इस वीडियो के अंदर हम CDN link का यूज़ करने वाले हैं next वीडियो के अंदर में आपको npm के तुर इसको completely install करना और कैसे हम इसको यूज़ करते हैं detail में मैं बताने वाला हूं तो मैं next वीडियो को आप जरू देखिएगा तो अभी हम CDN का यूज़ करने वाले हैं तो इसको करते हैं नीचे scroll और नीचे आने पर आपको CDN link इसका दिखाई दे जाएगा यह देखिए यहाँ पर इसकों CDN link के तुरू भी access कर सकते हैं बट CDN link में आपको कुछ facility है जो provide नहीं कि जाती जैसे यहाँ पर देखिए इस default theme कों कस्टमाइज नहीं कर सकते कोई भी directives यूज़ नहीं कर सकते और कोई third party plugins इसमें हम यूज़ नहीं कर सकते हैं तो अगर आपको इन सब का यूज़ नहीं करना हो तो ही मैं recommend करूंगा आप CSS इसका जो CDN link है उसका यूज़ करें otherwise इसको हमें completely install करना पड़ेगा तो अभी इस website के अंदर हम कोई भी extra plugin यूज़ नहीं करने वाले हैं तो मैं only आपको CDN link का यूज़ करके create करने वाला हूँ website तो इसको करते हैं copy और आते हैं हमारे HTML वाली file में और title के नीचे कर लेते हैं जस्ट इसको paste इसके बाद देखिए अगेन आते हम Google में और next tab में search करते हैं tell wind blocks search करते हैं देखें फर्स लिंक आपको मिलेगी यह GitHub की link है इस पर करना है हमें click करने पर आपको यह website open हो जाएगी tell blocks नेम वाली अब इसके अंदर सब देखें यहां पर blocks पहले से बनाए हुए है ready mate हमें क्या करना है सबसे पहले हमारा header create करना है तो नीचे आते हैं जहां पर यह header है हमारा तो देखें यह header section है तो header section आपको किस टाइप का चीए इसमें आपको design दी हुए यह simple सा है यह देखें यहां पर इसका दिखाए दे रहा होगा second वाला header आपका कुछ इस तरीके से होने वाला है और third header आपका यह देखें इस तरीके का है तो जो भी header आपको पसंदा है वह यहां से आप चूज कर सकते हो तो यहां से colors भी आपको दिखाए दे रहे होंगे तो ग्रीन color ले लेते हैं और इसके बाद में जो फर्स्ट वाला header है उसको करते हैं चूज तो यह नवबार है आपकी क्या करेंगे व्यू कोड़ पे क्लिक करना है और इस complete code को करते हैं यहां से copy और browser अब इनको कर लेना है हमें चेंज तो जो आपका यह लोगो है उसका नेम चेंज कर देते हैं आपे हम कर देते हैं आप इसको टैल्विंड वेब और यहां पर जो आपके मेन्यूज है वो भी हम चेंज कर लेते हैं तो फर्स्ट मेन्यू हो जाएगा हमारा home इस तरीके से हम सारे मेन्यूज change कर लेते हैं हमने menus change कर लिए हैं और जो यह बटन है इसकी value भी change कर देते हैं तो यहां पर कर देते हैं logging इसको करते हैं save और browser पर करते हैं refresh यह देखिए यहां पर आपके menus ready होच में अब जो यह आपका green और इसकी value set कर देना है 500 और इसके बाद में जो टेक्स्ट है उसको कर देना है white तो इसके आगे लिख देंगे text dash white save करते हैं और refresh तो यह देखिए automatic हमारी नेव बार बनके complete हो चुक्क है आगे नाते हैं और इसके बाद अब हमें क्या चाहिए हमारा जो नीचे वाला section है तो हीरो से इमेज बोलते हैं उसको तो यह देखें नीचे हीरो इमेज है इस पे हमें कर देना है व्यू कोड़ पे क्लिक और complete कोड़ को करते हैं यहां से copy और आते हमारे फाइल को करते हैं सौरी यह अपने वाले इसको करते हैं रिफ्रेश तो यह देखें यहां पर इतना हो चुक है अब हमें बस image एड़् करनी है और button को rename करना है सो आते हैं हमारे एडिटर में और जो यह button है इसकी वैल्यू चेंज कर देते हैं तो यहां लिख देते हैं hire me और और सेक्ट बटन की value चेंज कर देते हैं यांपर और उसको हम लिख देंगे डाउनलोड cv और जो हमारी image है उसको भी कर लेते हैं यहां से change तो यहां पर आते हैं और double quotes के बीच में लिखते हैं हमारी image तो हमारी image पढ़िए images folder के अंदर और उसका name है ta1. उसका type है png save करते हैं और refresh तो यह देखे हैं यहां पर हमारी image और text सब कुछ आ चुका है next create कर यह वाला section about works वाला तो चलिए create कर लेते हैं आते हैं वापस tell blocks के अंदर और content वाले section पर आते हैं क्योंकि हमारा content है तो c से देखना है sorry वापस से इदर आते हैं और content पर आते हम blog है c और यह content तो content के अंदर हमें यह जो देखे second वाला है यह हमें चाहिए तो आते हैं इस पर और view code पर करते हैं और complete code यहां से copy करते हैं और editor में आने के बाद इस section के बाद में कर लेते हैं paste save करते हैं और अपनी वाली file को कर लेते हैं यहां पर refresh तो यह देखें नीचे आ चुक है अब इनको कर लेना हमें edit अपने according तो सबसे पहले सेम इस github को करते हैं remove और उपर जब हम copy करते हैं तो यह text आता है इसमें refresh तो यह देखें यहां पर हमारी images आ चुके हमारा यह वर्ट section complete हो चुका है next time create करना है हमारा यह देखें इसमें Pricing section तो आते हैं इसमें यहां पर देखें by posting पर मिलेगा तो नीचे आते हैं gallery और यह प्राइजिंग देखें तो इस्फिया एक्षेंद प्लराओते हैं तो पर आते हैं प्लिक करते हैं और कंसे copy करते हैं और करेंजिए दूर्इसिस थे सेक्षन के बात में paste तो यह यह जितना भी टेक्स-टेक्स रा इसको करते हैं रिमूव सेव करते हैं और अपनी वाली फाइल को कर लेते हैं चिफ्रेश तो यह देखे नीचे यह प्राइजिंग स्ट्जिंग भी आ चुका है नेक्स्ट में क्रियेट करना है क्या हमारा प्राइजिंग के बाद में अवर team section तो वापस आते हैं आवर team section मैंने create किया है testimonial से तो यह देखें नीचे आते हैं और यहां पर testimonial में आपको यह वाला मिल जाएगा तो यहां से करते है view code पे click publish code or editor में आने के बाद कर लेते हैं section के बात में यहां पर Nietаю नीचे इसको paste CM वही है github remove कर दो और उपर आने के बाद में यह जो भी है copied text इसको कर देते हैं यहां से remove save और अपनी वाली file को करते है refresh तो यह देखें यहां पर नीचे आपका यह testimonial यानि जो आवर टीम वाला section वह आ चुक है यहां पर हमें बस हमारी images add कर देनी है तो आते हैं editor में और यह देखें जहां पर आपका image source है यह रहा इसको कर लेते हैं change तो यह देखें img src वाला है यहां पर हमें हमारी image लगानी है तो लगा देते है images slash t1.jpg same as it is हम सारी images change कर लेते हैं हमने images change कर ली है अब करते हैं इसको save और browser पर आके करते हैं refresh तो यह देखे हमारा अवा team section भी ready हो चुका है नीचे upgrade करना है हमारा कौन सा contact section तो आते हैं वापस से और यहां पर देखेगा contact हमें C पर मिलेगा तो वापस हमें उपर आना पड़ेगा और जहां पर आपका यह contact वाला section है content है और यह रहा contact तो contact में हमें यह वाला चाहिए तो इस पर आते हैं और यहां से कर लेते हैं view code और same complete code को copy करते हैं editor में आए और इस section के बात में कर लेंगे same paste वही github remove और उपर आने के बात में यह जो भी आपका टेक्स टेक्स्ट्रा इसको करते हैं यहां से remove save और अपने वाली file को करते हैं यहां पर refresh तो यह देखें नीचे contact भी आ चुका है लेकिन साथ में यह नीचे यह icons वगर हैं यह आ रहे हमें यह नहीं चाहिए तो editor में आते हैं और यह देखें यहां पर इस button के बाद में जहां पर यह देखें button है आपका देखें बटन यह बटन की value change कर देते हैं यहां करते हैं button की value send और इसके बाद में जो आपका div है वह हमें नहीं चाहिए तो उनको कर देंगे हम यहां से remove जितना भी matter है इसके बाद का और section के उपर तक करते हैं remove save करते हैं और refresh देखें नीचे का जितना भी पार्ट वो रिमूव हो चुका है next हमें create करना है हमारा यह footer section तो आते हैं वापस से tell blocks के और footer F पे मिलेगा आपको दो नीचे scroll करना है feature और यह footer तो यह देखें यह footer designs है जो भी आपको पसंदा है यहां से choose करिए और view code पे click करना है select all करना है copy आओ editor में section के बाद में कर लो paste get up remove कर दो उपर आओ और यह देखें same यह वाला matter भी हमें remove करना पड़ेगा यहां से करते हैं save और अपनी वाली file को कर लेते हैं refresh तो यह देखें हमारा footer भी बनके ready हो चुका है अब हमें क्या करना इसकी responsiveness देखनी है तो देखें इसको करते हम small devices में open यानि small view में तो यह देखें automatic complete आपका responsive layout भी बन चुका है बिना किसी css का code किये so i hope यह वीडियो आपको पसंद आई होगी अगर आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज हमारे चैनल को subscribe जरूर करिएगा और next वीडियो के अंदर में आपको इसको completely install करना npm के through और इसको use कैसे करते हैं detail को समझाने वाला हूं तो next वीडियो आप जरूर देखेगा